हेलो फ्रेंड्स, सिविल स्टैप के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपका बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है अविनाश अग्रवाल और यह है जिज्ञासा वीडियो सीरीज का एक नया वीडियो। जिज्ञासा हमारी daily current affairs based MCQ series है, जिसके माध्यम से आपके सामने ऐसे क्वेश्चन ला रहे हैं जो UPSC Prelims 2020 के अंदर आपको पूछे जा सकते हैं। Hindu, Mint, PIB, Indian Express, PRS, Business Standard ये इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं। इन्हीं इंपॉर्टेंट सोर्सेज के अंदर से हम UPSC रेलेवेंट आर्टिकल्स चुनते हैं और उन चुने हुए आर्टिकल में से क्वेश्चन बना के आपके लिए ला रहे हैं। आपको जिज्ञासा डेली बेसिस पे देखनी चाहिए। न्यूज़ पेपर के पांच इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पांच नए क्वेश्चन के माध्यम से कवर करवा दिए जाते हैं, सिखा दिए जाते हैं, नोट्स बनवा दिए जाते हैं, सच दैट के एग्जाम में जो पैंतीस चालीस सवाल Current Affairs के आने वाले हैं उन सवालों को आप बढ़िया ढंग से टैकल कर सके। First August की ये जिज्ञासा है, पीछे की सारी जिज्ञासा जो आगे की सारी जिज्ञासा आपको देखनी चाहिए। मात्र 20-25 मिनट का आपका इन्वेस्टमेंट और बहुत सारी नई नई चीजें आपको सिखा दी जाती है। Stay home, stay safe, stay online. अब अपना, अपने फैमिली, अपने कम्युनिटी सबका ख्याल रखिए, कोरोना को स्प्रेड मत करिए। जो भी तैयारी करनी है घर बैठे करिए, सेफली करिए, ऑनलाइन करिए, सिविल स्टैप के साथ जुड़ के करिए, क्योंकि हमने कई सारे फ्री इनिशिएटिव्स को आपके लिए लॉन्च कर रखा है। टेन ए एम स्थापना वीडियो, टू पी एम जिज्ञासा वीडियो, सेवन पी एम प्रयास वीडियो, नाइन पी एम फटाफट वीडियो आपको मिलने लग रहा है। स्थापना के अंदर GS कॉन्सेप्ट सिखाए जा रहे हैं, उन्हीं कॉन्सेप्ट के बेसिस पे सेवन पी एम प्रयास में क्वेश्चन सॉल्व करवा रहे जाए, नाइन पी एम में रिवीजन करवाया जा रहा है एंड टू पी एम जिज्ञासा के अंदर आपको Current Affairs के एमसीक्यूज दिए जाने लग रहे हैं, यानी कि static plus current daily basis पे आपको फ्री तरीके से सिखाया जा रहा है। Monday geography, Tuesday environment, Wednesday economy, Thursday history, Friday polity, Saturday science and technology के कॉन्सेप्ट्स कवर करे जा रहे हैं। आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, नोटिफिकेशन को ऑन रखना चाहिए और हर एक वीडियो का पूरा फायदा उठाना चाहिए। जहां तक बात रही फोर्थ अक्टूबर 2020 यानी कि प्रीलिम्स 2020 की, हमने आपके लिए एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव और cost effective crash course launch कर रखा है और उस कॉस्ट इफेक्टिव Crash Course को हम आपको 50% डिस्काउंट के ऊपर देने लग रहे हैं, यानी कि 4499 only के अंदर आपको पूरा स्टैटिक प्लस करंट सिखाया जा रहा है, जो कि आपको प्रीलिम्स के अंदर जीत दिला देगा। हर एक सब्जेक्ट के आपको वीडियोस, हर एक चैप्टर के आपको डाउनलोडेबल नोट्स, हर चीज के आपको टेस्ट्स, हर चीज के आपको 25 इयर्स के coverage of previous years question asked in prelims examination, 28 test यानी कि 2800 MCQs of current affairs, downloadable solution PDFs for all the about 28 test, 5 full length test with downloadable solution, ancient India, medieval India, art and culture, science and technology, environment का कंप्लीट कवरेज, यानी कि टोटल टोटल आपको सिलेबस दिया जाने लग रहा है स्टैटिक प्लस Current Affairs का 4499 के अंदर। आपका सबसे पहला काम ये करना चाहिए कि आपको हमारे Crash Course से रिलेटेड डेमो वीडियोस को देखना चाहिए हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट के अंदर जाकर। वो फ्री डेमो वीडियोस है, आपको उन डेमो वीडियो से प्यार हो जाएगा क्योंकि बहुत ही सुंदर डेमो वीडियोस है वो। जितने अच्छे वो डेमो वीडियोस है उतने ही अच्छे बाकी सारे वीडियोस है हमारे कोर्स के अंदर। दूसरा काम आपको ये करना चाहिए कि इस वीडियो के अंदर दिए गए डिस्क्रिप्शन को ओपन करना चाहिए, लिंक को क्लिक करके एनरोल करके अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना चाहिए। अगर आपको लगता है कि करंट कर लिया, स्टैटिक ओनली के अंदर आपको हेल्प चाहिए, स्टैटिक ओनली के अंदर आपको सारे कंसोलिडेटेड नोट्स चाहिए, स्टैटिक ओनली के अंदर आपको सारी चीजें चाहिए, तो 2499 के अंदर आपको स्टैटिक ओनली पूरा पूरा दे दिया जा रहा है। इसके अंदर भी आपको 50% डिस्काउंट दिया जाने लग रहा है। 4999 का माल आपको 2499 में दिया जाने लग रहा है। हर चीज के वीडियोज, नोट्स, टेस्ट सब कुछ प्रोवाइड करा जाने लग रहा है। अगर आप 2021 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक बहुत ही शानदार न्यूज मैं लेकर आया हूं, comprehensive course prelims plus mains course, जिसमें पूरा GS, पूरा सीसेट, पूरा Current Affairs और टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड करी जाने लग रही है। ये कोर्स केवल पंद्रह हजार रुपए के अंदर आपको ऑफर करा जा रहा है, 15,000 only के अंदर पूरी तैयारी आपकी करवाई जा रही है 2021 की। आपको एनरोल जल्द से जल्द करना चाहिए क्योंकि ये प्रकार का टाइम टेबल हम फॉलो करने लग रहे हैं।
हर महीने का एक महीने का टाइम टेबल निकलेगा और वो टाइम टेबल मैं आपके सामने रखूंगा। 15 जुलाई को हमने क्लासेस चालू कर दी है, आप कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन आपको जल्द से जल्द ज्वाइन करना चाहिए ताकि ज्योग्राफी पॉलिटी ज्योग्राफी पॉलिटी करके आप ज्योग्राफी पॉलिटी को पूरा करें और फिर आगे बढ़ते हुए सारी चीज़ों को आप टैकल करना सीखें। जिज्ञासा के अंदर कुछ होमवर्क के क्वेश्चंस पूछता हूं और कुछ 35-40 स्टूडेंट्स हमारे हैं जो रेगुलर बेसिस के ऊपर होमवर्क के क्वेश्चंस का आंसर करते हैं, अपनी नॉलेज को एक्सपेंड करते हैं। इनको फायदा एग्जाम में यह मिलेगा कि अगर 5 क्वेश्चंस भी होमवर्क के क्वेश्चंस के अंदर से आ गए तो आपको बहुत सारा एडवांटेज मिल सकता है, आपको प्लस टेन मार्क्स मिल सकता है, आपका साल बच सकता है, आपको सक्सेस मिल सकती है। Ayush Srivastava, Sachin Srivastava, Babula Kumar Sahu, Kirti, Rohan Jagtap, Shubham Wagle, Sonia, Rohit Kumar, screen junkies as well as Linus Banduni, Ruby Gupta, Ankit Bhardwaj, Sonu Kumar, Pramod Kumar, Suraj Dubey, Sumit, Mandeep as well as Neetu Rani, Dev Dikshit, Janki Zala, Kanika Nirvan, Dheeraj Gupta, आप सब बढ़िया बढ़िया आंसर देने लग रहे हैं। आज भी होमवर्क के क्वेश्चन दूंगा, आंसर करिएगा। जितने लोगों ने आज तक कभी होमवर्क के क्वेश्चन आंसर नहीं करे, आप सबको एटलीस्ट होमवर्क के क्वेश्चंस को आंसर करना शुरू करना चाहिए। आपको प्रीलिम्स एग्जाम के अंदर बहुत भारी फायदा उसका मिलने वाला है। ई फ्लो, कलर टीवी के ऊपर import restrictions, decoupling, smog tower, RKVY, Raftaar scheme के बारे में हमारे को बात करनी है क्योंकि आज के न्यूज़पेपर के अंदर देखे गए टॉपिक्स है। ई फ्लो के बारे में आपको तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं, आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। It is the minimum limit of water flow required to maintain a river in the desired environmental state. It can be implemented only in perennial rivers. It helps to restore sediment deposition and improve the water quality in rivers. Static प्रकार का क्वेश्चन आपको ये लगेगा, लेकिन इसका Current Affairs के साथ बहुत भारी लिंकेज है। अभी एक दो दिन पहले मैं अमोनिया कंटेमिनेशन के बारे में बात करने लग रहा था और तब मैंने आपको ई फ्लो के बारे में जो है बात करवाई थी। आज ई फ्लो के बारे में मैं वापस से इसीलिए बात करने लग रहा हूं क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है बताया है कि वो छह रिवर्स के ऊपर ई फ्लो मेंटेन करने के कार्यक्रम को है जो आगे बढ़ाएंगे। छह रिवर्स के ऊपर ई फ्लो के अंदर जो है काम करने वाले हैं। इसीलिए ई फ्लो के बारे में सब लोग बात करने लग रहे हैं, उत्तर प्रदेश बात करने लग रहा है, दिल्ली बात करने लग रहा है, तो UPSC भी बात कर सकती थी। इसलिए आपसे आप पहले मैं ई फ्लो के बारे में बात कर रहा हूं। तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं, इसका डेफिनेशन क्या यही है, minimum limit of water flow required to maintain a river in the desired environmental state, क्या ये डेफिनेशन सही है? It can be implemented only in perennial rivers, यानी कि सीजनल रिवर्स के अंदर ये इंप्लीमेंट नहीं करा जा सकता। क्या ये सही है, क्या ये ओनली यहाँ पर सही है या गलत है, ये आपको डिसाइड करना है। It helps to restore sediment deposition and improve the water quality in rivers. क्या ऐसा कोई भी फायदा हमारे को ई फ्लो की वजह से होता है? ये सारी चीजें आपको सोच समझ के मुझे बतानी है। जो भी आपका आंसर उसको आप लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है डी। तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स बराबर है। रिसेंट कॉन्टेक्स्ट क्या है मैंने आपको समझाया। उत्तर प्रदेश सरकार ने सेंटर को कहा है कि हम छह रिवर्स के अलोंग, जो छह पॉल्यूटेड रिवर स्ट्रेचेस है उसके अलोंग मिनिमम एनवायरमेंटल फ्लो यानी कि ई फ्लो मेंटेन करेंगे। What is E flow? ये मिनिमम लिमिट ऑफ फ्लो है which is required to maintain a river in the desired environmental state. River के अंदर जो है फिशेज रहने चाहिए, मरीन एनिमल्स रहने चाहिए, मरीन प्लांट्स रहने चाहिए, उनका इकोसिस्टम यानी कि उनका घर बढ़िया रहना चाहिए, सुंदर रहना चाहिए, तरोताजा रहना चाहिए, वो उसके अंदर थ्राइव कर पाने चाहिए, सर्वाइव कर पाने चाहिए। रिवर जो ह्यूमन बीइंग को दुनिया भर की इकोलॉजिकल सर्विसेज प्रोवाइड करने लग रहा है वो प्रोवाइड कर पाना चाहिए। रिवर से एसोसिएटेड जो अन्य इकोसिस्टम।
है वो भी सर्वाइव और थ्राइव कर पाने चाहिए। तो रिवर से एसोसिएटेड ये सारी चीज़ें अच्छी अच्छी तब होगी जब रिवर के अंदर पानी होगा। अगर रिवर के अंदर पानी ही नहीं होगा तो ये सारी चीज़ें कैसे होगी? तो ये मिनिमम अमाउंट ऑफ पानी है जो कि एक रिवर के अंदर होना चाहिए ताकि रिवर अपने सारे एनवायरमेंटल सर्विसेज को एज वेल एज अपनी खुद की दशा को अच्छा बनाए रख सके। उसके अंदर quantity of water, timing and quality of water सारी चीज़ें बढ़िया रहनी चाहिए। डैम के नीचे पानी छोड़ना चाहिए रेगुलर बेसिस के ऊपर ताकि जो इकोसिस्टम है वो भी सर्वाइव थ्राइव कर सके और ह्यूमन लाइवलीहुड्स और ह्यूमन इकोसिस्टम जो है वो भी सर्वाइव थ्राइव कर सके। ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी हो सकती है जब ई फ्लो हम मेंटेन करें। ई फ्लो अगर हम रखते हैं तो river quality, sediment deposition, life cycle of fishes and wild life, river based communities की लाइवलीहुड, सारी चीज़ों के ऊपर अच्छा अच्छा इंपैक्ट हमारे को देखने को मिल सकता है। Our rivers are highly degraded. कुछ जगह डैम्स बना दिए, कुछ जगह हमने नदियों को नाला बना दिया है, कुछ जगह हमने बिना डिस्चार्ज करे सीवेज को उसके अंदर डाल दिया है। सारी चीज़ों को हमने कर कर क्या करा है, या तो पानी की मात्रा रिवर के अंदर कम कर दी है या गंदी कर दी है या दोनों कर दी है। As a result of which हमारी खुद की एग्जिस्टेंस के ऊपर खतरा मंडराने लग रहा है। यही सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ई फ्लो के बारे में बात करी जाने लग रही है, क्योंकि हमारे को हमारी इकोसिस्टम को, हमारे को हमारी बायोडाइवर्सिटी को, हमारे को ह्यूमन लाइवलीहुड्स को, हमारे ह्यूमन सराउंडिंग को अच्छा रखना है, क्लीन रखना है, ताकि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सिक्स जो कि availability and sustainable management of water and sanitation for all के बारे में बात करता है उसको हम अचीव कर सके। तो ये सारी चीज़ों को आपस में आपको इंटरलिंक करके देखना है। एक रिवर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एंटिटी है जिसको प्रिजर्व करने के लिए अगर ई फ्लो मेंटेन करना पड़ता है तो हमारे को करना चाहिए। और वही चीज के बारे में उत्तर प्रदेश सरकार ने बात करी है। सरयू, हिंडौन, रामगंगा, बेतवा, घाघरा एंड रप्ती रिवर के ऊपर ई फ्लो मेंटेन करा जाने वाला है। अभी तक का जो ट्रैक रिकॉर्ड अगर आपको ई फ्लो का बताऊं तो केवल गंगा के ऊपर ई फ्लो का जो है नोटिफिकेशन निकला था 2018 अक्टूबर के अंदर कि गंगा के अंदर इतना मिनिमम पानी मेंटेन करेंगे। उसके अलावा कोई भी रिवर का ई फ्लो डिटरमाइन नहीं हुआ है, यमुना का भी नहीं हुआ है, प्रोसेस शुरू है। Uttar Pradesh government monthly progress report भेजेगा to national mission for clean Ganga की काम जो बोला है करेंगे वो कितना कर रहे हैं, कितना नहीं कर रहे हैं। ई फ्लो जो है पेरिनियल रिवर्स के अंदर मेंटेन करा जा सकता है क्योंकि वही रिवर जो है वो सालाना बहते हैं। जो बाकी रिवर जैसे आपका काली हो गया, वरुणा हो गया, गोमती हो गया, साई हो गया, ये नॉन पेरिनियल रिवर्स है, इनके ऊपर ई फ्लो मेंटेन करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये पेरिनियल रिवर्स है ही नहीं, ये सीजनल प्रकार के रिवर्स है, इनमें कुछ छोटे समय के लिए ही पानी रहता है, बाकी समय पानी नहीं रहता है। तो जो स्टेटमेंट टू है वो भी करेक्ट है। ये सारी चीजें आपको मालूम है, आप देख लीजिए, आपके सामने पूरी गंगा का जो है रोड मैप रखा है कि गंगा और उसकी tributaries, left bank tributaries as well as right bank tributaries कौन सी कौन सी ये ट्रिब्यूटरीज आपको याद रहनी चाहिए। एग्जाम के अंदर एज it is question इसके ऊपर भी पूछा जा सकता है, as well as e flow के जो फायदे हैं उसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। होमवर्क आप करेंगे national mission for clean Ganga.
ये national mission for clean Ganga का पूरा स्ट्रक्चर, एसोसिएटेड इंस्टीट्यूशंस, ये क्या काम करता है, इसके जो बॉडी है उसके कंस्टिट्यूएंट्स कौन कौन है, चेयरपर्सन कौन है, मेंबर्स कौन कौन है, ये सारी चीजें मैंने आपको पढ़ाई है। या तो आप अपने नॉलेज में से या पीआईबी में से निकाल कर कमेंट करेंगे regarding national mission for clean Ganga, कब बना था, क्यों बना था, कैसे बना था, क्या करता है। सारी चीजें अगर आपको ई फ्लो से रिलेटेड समझ में आ चुकी है, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है क्योंकि दो बार उसके बारे में बात हो चुकी है, तो आप देख लीजिए तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स बराबर है, इसीलिए आंसर आपका हो जाता है डी, राइट। यही चीज मैंने आपको मेंस फोल्डर में भी प्रोवाइड करी है। क्यों मैंने आपको ये मेंस फोल्डर में प्रोवाइड करा है? क्योंकि आप जानते हैं कि पोल्यूशन, खासकर रिवर पोल्यूशन बहुत बड़ा मैटर है, उसका कंजर्वेशन, उसको पोल्यूशन से बचाना, डिग्रेडेशन से बचाना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी के ऊपर एक मॉडल क्वेश्चन भी बनाकर आपको दिया है कि maintenance of restricted minimal flow in the river ecosystem is significant for sustainability of the river, discuss. तो ई फ्लो के बारे में सारी चीजें आपको डिस्कस करने को अगर बोला जाए तो ये नोट आपको बहुत काम आएगा। Moving ahead to question number two. With reference to the recent decision of the union government to curb imports on color television sets, which of the following statements is slash are correct? सरकार ने जो है बहुत पुराने जमाने की पॉलिसी को वापस से जिंदा करना शुरू कर दिया है, इंपोर्ट के ऊपर जो है रिस्ट्रिक्शंस लगाना शुरू कर दिया है। It is introduced in order to boost the local manufacturing of electronic goods under self reliant India initiative. Putting an item under restricted category of imports means the importer of that commodity will have to seek an import license from the Union Ministry of Commerce and Industry. दो स्टेटमेंट आपके सामने रखे हैं regarding the recent imports restrictions which have been placed on colour television imports. आपको बताना है कि दोनों स्टेटमेंट से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट जनरल प्रकार का स्टेटमेंट है जो कि ये कदम क्यों उठाया गया है उसका ऑब्जेक्टिव बताने की कोशिश कर रहा है। क्या ये पहले स्टेटमेंट के अंदर जो ऑब्जेक्टिव समझाया है कि जो इंपोर्ट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगेगा उसकी वजह से लोकल मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट मिलेगा, क्या ये सही है? ये आपको सोच के बताना है लॉजिकली। और कोई भी आइटम को अगर हम रिस्ट्रिक्टेड कैटेगरी ऑफ इंपोर्ट्स के अंदर डाल देते हैं तो कोई इंपोर्टर है तो उसे लाइसेंस लेना पड़ता है। तो किस मिनिस्ट्री से लाइसेंस लेना पड़ता है? लाइसेंस लेना पड़ता है या नहीं लेना पड़ता है? लाइसेंस मिलता भी है क्या? और अगर मिलता है तो किस मिनिस्ट्री से मिलता है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स से मिलता है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से मिलता है, या फिर कोई और ministry, ministry of external affairs से मिलता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम से मिलता है? किससे लाइसेंस लेना पड़ता है इंपोर्ट का, ये आपको सोच के बताना है। जो भी आपका आंसर है उसको आप लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है सी, दोनों के दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है। अब इस पॉइंट के ऊपर कुछ चीजों को थोड़ा सा सोच लेने की जरूरत है, समझ लेने की जरूरत है। हम क्या करने लग रहे हैं कि इंपोर्ट्स के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाने लग रहे हैं, ये बोल के कि चाइना से बहुत सारा माल आने लग रहा है, चाइना हमारा अब दुश्मन बन चुका है, या अब चाइना को हम दुश्मन के तौर पे देखते हैं, तो अब हमारे को चाइना से माल को इंपोर्ट नहीं करना, अब हमारे को आत्मनिर्भर होना है, इसीलिए जो है हम अपने मार्केट को जो है प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। ये ही एग्जैक्ट प्रकार की पॉलिसीज जो है इंदिरा गांधी के सरकार के दौरान, कांग्रेस की नाइनटीन सिक्सटीज सेवेंटीज की सरकारों के दौरान इस प्रकार की इकोनॉमिक पॉलिसीज को अपनाया जाता था। ऐसे प्रकार के अर्थशास्त्रियों का जो एक्सपर्ट है उनका ये प्रकार का आइडेंटिफिकेशन, उनका ये प्रकार का ऑब्जर्वेशन है। क्या हम सही दिशा के अंदर जाने लग रहे हैं ये सारी चीजें करके, इसके ऊपर आपको मेंस के ऊपर क्वेश्चन आने वाला है या फिर इंटरव्यू के अंदर क्वेश्चन इस प्रकार का आने वाला है। आपको इसके बारे में सोचना है और विचार करना है और अपने जो आंसर्स है उसको रेडी करना है। गवर्नमेंट ने अनाउंस करें restrictions on colour television sets जो चाइना वियतनाम वगैरह से आने लग रहे हैं। तो बात ऐसी है कि अब हमने जो है कलर टेलीविजन सेट्स को फ्री से रिस्ट्रिक्टेड कैटेगरी के अंदर रख दिया है। अब अगर आपको इंपोर्ट करना है तो कॉमर्स मिनिस्ट्री की डीजीएफटी को आपको एप्लीकेशन देना पड़ेगा, वो आपको इंपोर्ट करने का लाइसेंस देंगे। ये सारे रिस्ट्रिक्शन रिस्ट्रिक्शन लगाए जा रहे हैं under the idea of vocal for local कि अब हमारे को आत्मनिर्भर होना है, अब हमारे को हमारे पैरों पे खड़ा होना है, राइट। पंद्रह हजार करोड़ का इंडिया का टीवी इंडस्ट्री है, छत्तीस percent of the imported items are coming primarily from China and South East Asia. उसका ब्रेकअप भी आपको पूरा दे रखा है। Notification comes as Chinese imports and investment continue to face immense scrutiny. Galwan valley के अंदर जो चाइना ने बदतमीजी करी उसके बाद काफी ज्यादा स्क्रूटनी हम करने लग रहे हैं कि चाइना से कौन सी कौन सी चीज इंपोर्ट होकर आने लग रही है, उन चीजों को कैसे हमारे को जो है कम करना चाहिए। हम नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर अरेंजमेंट तैयार करना चाहते हैं ताकि इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को हम खुद प्रोड्यूस कर सकें अंडर आत्मनिर्भर भारत अभियान, ठीक है। और हम ग्लोबल मैन्युफैक्चरर्स को बोल रहे हैं कि आप आइए इंडिया के अंदर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगाइए और सारा सारा प्रोडक्शन आप इंडिया के अंदर करिए, तो आपको इंडिया के बाजार के अंदर बेचने का मौका भी मिलेगा। Phased manufacturing programme for TVs हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर रखा है and open cell chips on films, printed circuit boards assembly and are exempted from duty. तो इस प्रकार का मतलब हमने जो फेज मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम शुरू कर रखा है वो इसीलिए कर रखा है ताकि हम डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज को इंप्रूव कर सके, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, उनकी assembly, sub assemblies, parts, sub parts को जो है ज्यादा से ज्यादा इंडिया के अंदर बना सके, ज्यादा से ज्यादा डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन कर सके ताकि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज हमारे देश के अंदर क्रिएट होए। इंडिया चाहता है कि मैन्युफैक्चरिंग इंडिया के अंदर आए, जो भी कॉस्ट इफेक्टिव, जो भी हम आइटम बाहर से इंपोर्ट करने लग रहे हैं वो हम खुद बनाएं। इसी फेज मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम को अगर आप पीआईबी के अंदर डालकर एक होमवर्क के तौर पे करेंगे तो आपको जानकारी मिलेगी कि सरकार ने 2016 के लगभग ये फेज मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम को शुरू करा था सेल्यूलर डिवाइसेस को ध्यान में रखते हुए। तो दूसरा होमवर्क आज का आपका ये है कि जो फेज मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम है उसे कब शुरू करा था, क्यों शुरू करा था, उसका कवरेज क्या है, उसके एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या है, ये सारी चीज आपको पढ़नी चाहिए। ये प्रोग्राम के बारे में ज्यादा बात नहीं करी गई है मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर, इसी प्रकार के टॉपिक को जो कि इंपॉर्टेंट भी है लेकिन ज्यादा बात नहीं करी गई है, ये UPSC आपको पूछ सकती है। जो कदम उठाया गया है वो क्यों उठाया गया मैंने आपको समझाया है। क्या ये कदम सही है, क्या ये हमारे को सही में आत्मनिर्भर बनाएगा, या फिर वापस से यही हो जाएगा कि इंडिया के बाजार के अंदर इंपोर्ट आप अलाउ नहीं कर रहे हैं या इंपोर्ट को आपने अनकॉम्पिटिटिव बना दिया, इंडियन इंडस्ट्री जो है खुद को इंप्रूव कर नहीं पाने लग रही है, as a result of which one way और दी अदर फिर जो कंज्यूमर है उसको बेकार टीवी खरीदने पड़ेंगे, महंगे टीवी खरीदने पड़ेंगे, उसके ऑप्शंस कम हो जाएंगे, जो बायर सरप्लस होता है, जो बायर को बेनिफिट मिलता है कॉम्पिटिशन का, क्या वो मिलना बंद हो जाएगा। तो आपको ये सारी चीजों को सोच समझ के बताना है कि इन प्रकार के जो स्टेप्स उठाए जा रहे हैं क्या ये सही है या गलत है। और जहां तक बात रही प्रीलिम्स के क्वेश्चन की, आप देख रहे हैं कि दोनों दोनों स्टेटमेंट सही है, इसलिए आंसर चला जाता है आपका सी। मजा आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, मैं आपका बहुत आभारी रहूंगा। Moving ahead to question number three.
डीकपलिंग करके टर्म न्यूज में देखा जा रहा है, जो अभी तक हमने चाइना से रिलेटेड डिस्कशन करा है उसी से रिलेटेड ये एक और क्वेश्चन मैंने आपके सामने रखा है कि डीकपलिंग का क्या मतलब होता है। In the context of globalised economy which of the following statements best describes the term decoupling? The scenario in which two countries follow a closed economy model, a condition in which economic incident of one economy does not affect the other, a situation in which two countries relate to each other with a free trade agreement, none of the above. तो ये एक इकोनॉमिक का टर्म है डीकपलिंग। आपको लॉजिकली सोचना है और बताना है कि उसका जो है सही इंटरप्रिटेशन क्या होना चाहिए। कपल का मतलब क्या होता है, ये होता है, और डीकपलिंग का मतलब क्या होता है, ये होता है। ये अंग्रेजी है, इसके अंदर कोई इकोनॉमिक्स नहीं है। तो कपलिंग एंड डीकपलिंग, तो ये चीज अगर आपको समझ में आ रही है, ये लॉजिक अगर आप लगा सकते हैं तो ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। एग्जाम के अंदर आपको एक चीज याद रखनी है कि 100 क्वेश्चन के अंदर से कम से कम 3-4 क्वेश्चन को आप इस प्रकार के लॉजिक को यूज करके सॉल्व कर पाएंगे। आपको अपने लॉजिक को जो है डेवलप करना चाहिए, उसको शार्पन करना चाहिए और एग्जाम के अंदर प्रैक्टिस टेस्ट के अंदर, मॉक टेस्ट के अंदर लगाते रहना चाहिए और एग्जाम के अंदर आपको उसका बहुत फायदा मिलेगा। जो भी आपका आंसर है उसको आप सोच समझ के लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है B, it is a condition in which the economic incident of one economy does not affect the other. Decoupling का मतलब क्या होता है मैं आपको पूरा समझाऊंगा, लेकिन जितने भी लोगों का without knowing the concept of decoupling लेकिन लॉजिक के बेसिस पे ये आंसर सही गया है, आप लोग अपने हाथ खड़े करके कमेंट में जरूर बताइएगा कि लॉजिक के बेसिस पे आपका आंसर सही गया है। Forced decoupling will hurt India and China, ऐसा चाइना वाले अब कहने लग रहे हैं। What is decoupling? Decoupling का मतलब ये है कि हम नहीं चाहते हैं कि हमारा इंजन, हमारी गाड़ी चाइना के इंजन चाइना की गाड़ी से जुड़ा हुआ रहे। जो हम प्रोड्यूस कर सकते हैं वो हम खुद से प्रोड्यूस करना चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, और कम से कम चाइना से इंपोर्ट करना चाहते हैं। अगर अभी तक 92% ऑफ इंडिया के कंप्यूटर, 82% ऑफ टीवी, 80% ऑफ ऑप्टिकल फाइबर, 85% ऑफ मोटरसाइकिल के कंपोनेंट्स चाइना से आने लग रहे थे, तो वो प्रकार का जो कपलिंग हो चुकी है, वो प्रकार का जो इंटरलिंकेज डेवलप हो चुका है जिसमें हम चाइना के साथ बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो चुके हैं, वो प्रकार का जो रिलेशनशिप है वो हमारे को तोड़ना है, खत्म करना है। चाइना वाला कह रहे हैं कि अगर आप इस प्रकार का फोर्स्ड डीकपलिंग करेंगे, जबरदस्ती डीकपलिंग करेंगे, सिर्फ ये देख के डीकपलिंग करेंगे कि चाइना से माल आ रहा है तो चाइना से आते हुए माल को बंद करो, तो उससे आप अपना भी नुकसान करेंगे और हमारा भी नुकसान करेंगे। अगर आप गौरव अग्रवाल को जानते हैं, आईएएस के टॉपर रह चुके हैं एग्जाम के, उनका आप अच्छा अगर आप ट्विटर हैंडल को फॉलो करेंगे तो उन्होंने समझाया है कि चाइना के साथ ट्रेड बंद कर देने से इंडिया का क्या क्या नुकसान होगा। वो टॉपर रह चुके, इकोनॉमिक्स उनका ऑप्शनल था, आप उनके ट्विटर हैंडल को फॉलो करिए और उसके अंदर आप देखिए कि उन्होंने जो लेख दिया है उसके अंदर उन्होंने पूरा एसे लिख कर दिया है। 2016 में उन्होंने लिखा था कि क्यों चाइना के साथ ट्रेड के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस बैन लगाने से हम हमारा खुद का ही नुकसान कर देंगे और हमारे को क्या करना चाहिए। तो इस प्रकार के जो मेजर्स लिए जाने लग रहे हैं जिसके अंदर हम फोर्स करने लग रहे हैं हमारे मैन्युफैक्चरर्स को कि चाइना से रिलेशनशिप बंद करो, तो ना हमारा मैन्युफैक्चरर खुश है ना उससे हमारी ट्रेड एंड कॉमर्स को फायदा मिलेगा। हमारे को खुद की स्ट्रेंथ्स को बढ़ाना है, खुद की एक्सपर्टीज को बढ़ाना है, बट हमारा खुद का नुकसान करके हमारे को नहीं बढ़ाना है, हमारे खुद के फायदों को प्रिजर्व करते हुए हमारे को हमारी स्ट्रेंथ को डेवलप करना है। ये सारी चीजें उन्होंने डिस्कस करी अपने लेख के अंदर, जो कि आपको उनके ट्विटर हैंडल को फॉलो करके आराम से मिल जाएगा।
डीकपलिंग के बारे में मैंने आपको जानकारी दी है कि हम क्या करना चाहते हैं कि चाइना से जो हमारा इकोनॉमिक रिलेशनशिप है उसे कम कर देना चाहते हैं और उसी को हम डीकपलिंग कहते हैं। डीकपलिंग का मतलब ये कि अगर कल को चाइना की अर्थव्यवस्था के अंदर कोई झटका लगे तो सिंस हम उनसे जुड़े हुए कम है तो वो झटका हमारे ऊपर नहीं आएगा। अगर चाइना की अर्थव्यवस्था पे कोई झटका आता है और हम उनसे बहुत अच्छे तरीके से जुड़े हुए हैं तो उसका सीधा इंपैक्ट हमारे को देखने को मिलेगा। एक एग्जांपल मैं आपको देखता हूँ एक्टिवेटेड फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स का। एपीआई हम चाइना से मंगाते हैं। एपीआई की सबसे बड़ी बड़ी इंडस्ट्री जो है वुहान के एरिया के अंदर लोकेटेड है। जैसे ही कोरोना वायरस वुहान से फैलना शुरू हुआ तो सबसे पहला जो इंडस्ट्री वहां पर बंद हुई वो एक्टिवेटेड फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स की इंडस्ट्री बंद हुई और पूरे इंडिया के अंदर शॉर्टेज हो गया एपीआई का। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि हम कपल्ड है विद चाइना, चाइना के अंदर झटका हमारे ऊपर झटका। लेकिन अगर हम अपने आप को डीकपल कर दे तो चाइना के ऊपर झटके का इंपैक्ट हमारे ऊपर कम आएगा और वही चीज को इस ऑप्शन बी के अंदर बता रखा है, इसीलिए ऑप्शन बी जो है सही आंसर है। आपको मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। Moving ahead to question number four. Supreme court ने जो है स्मॉग टावर के मुद्दे को वापस से अलाइव कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने जो है आईआईटी बॉम्बे को बहुत फटकारा है, बहुत डांटा है कि ये जो स्मॉग टावर जो बनाना था दिल्ली वगैरह के अंदर, उसके अंदर इतना डिले क्यों होने लग रहा है, वो प्रोजेक्ट कहाँ जाने लग रहा है। इसकी वजह से पूरी इंडिया की मीडिया जो है स्मॉग टावर के बारे में बात करने लग रही है। साइंस बेस्ड क्वेश्चन जो आता है उसके अंदर दो प्रकार का क्वेश्चन बनता है। एक प्रकार का क्वेश्चन है आपका एप्लीकेशन ओरिएंटेड क्वेश्चन और दूसरा प्रकार का क्वेश्चन है जिसके अंदर आपको डीप लेकर जाया जाता है उस टेक्नोलॉजी के अंदर और उसके अंदर से सवाल आपको बना के दिए जाते हैं। मैंने कोशिश करी है कि स्मॉग टावर की डेप्थ के अंदर जा सकूं और क्वेश्चन बना के आपके सामने ला सकूं। ये एक स्ट्रक्चर है which is designed to work as a large scale outdoor air purifier. It can provide a local solution of clean air in public spaces. It has the capability to completely remove PM two point five from polluted outdoor air. तीन स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं स्मॉग टावर के साइंस के बारे में, स्मॉग टावर क्या कर सकता है उसके बारे में आपको सोच समझ के बताना है कि तीनों स्टेटमेंट से कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है। सुप्रीम कोर्ट अगर इसके बारे में बात कर रहा है तो UPSC इसके बारे में बात कर सकती है और कोशिश मैंने करी है कि डीप क्वेश्चन आपको बनाकर दूं। जो भी आपका आंसर है उसको आप लॉक करेंगे। आंसर आपके सामने रख रहा हूं। आंसर इस क्वेश्चन का है बी। पहले दो स्टेटमेंट तो बराबर है लेकिन तीसरा स्टेटमेंट के अंदर प्रॉब्लम है। देखिए ये स्मॉग टावर क्या है, मैं आपको एक डायग्राम दिखाता हूं, आप ये डायग्राम देखिए। ये बहुत ऊंचे ऊंचे टावर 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 हाइट के ये आपने जो है यंत्र लगा रखे हैं। ये क्या बेसिकली करते हैं कि जो पॉल्यूटेड हवा है उसको अपने अंदर लेते हैं, फिल्टर से वो हवा पास होती है, मल्टीपल फिल्टर से वो हवा पास होती है और वो हवा जो है क्लीन अप हो जाती है और फिर उस हवा को छोड़ दिया जाता है। तो जो लोकल सोल्यूशन इसको माना जाता है, लोकल सोल्यूशन यानी कि इसका जो दायरा है, कुछ लोग बोलते हैं पचास मीटर तक की हवा को साफ कर देगा, कुछ लोग बोलते हैं सौ मीटर तक की हवा को साफ कर देगा, कुछ लोग बोलते हैं एक किलोमीटर तक की हवा को साफ कर देगा। लेकिन मोटी बात तो ये है कि ये लोकल सोल्यूशन है। दिल्ली के अंदर प्रोजेक्ट जो चलने लग रहा है, अगर वो प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है तो ऐसे 200 सवा दो सौ जो है स्मॉग टावर्स को जो है इरेक्ट करने की बात है। हर एक स्मॉग टावर लगाने के लिए कितना खर्चा होता है, दो करोड़, पाँच करोड़, दस करोड़, बारह करोड़, पंद्रह करोड़ रुपए खर्चा होता है। अलग अलग जगह पे अलग अलग प्रकार का आपको बता रखा है कि इसका एक टावर का क्या खर्चा बैठेगा। तो मैं बता नहीं सकता हूं कि क्या खर्चा बैठेगा, लेकिन हर जगह अलग अलग फिगर दे रखे हैं। मोटी बात यह है कि एक शहर के अंदर दो सौ से ढाई सौ हमारे को इस प्रकार के टावर्स लगाने पड़ेंगे, यानी कि आप समझ सकते हैं कि ये टावर हवा साफ कर सकता है मे बी, लेकिन ये लोकल लेवल के ऊपर ही हवा साफ करेगा। ऐसा नहीं कि एक टावर लगाया तो पूरे शहर भर की हवा साफ हो जाएगी, ऐसा नहीं होगा। पीएम 2.5 को ये नहीं निकाल सकता, इसके ऊपर ये बहुत डिबेट है। अभी टावर्स क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते हैं, क्या ये इफेक्टिव है नहीं इफेक्टिव है, क्या इनके ऊपर पैसा खर्चा करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इसके ऊपर एक बहुत बड़ी डिबेट छिड़ी हुई है। ये लार्ज स्केल एयर प्यूरिफायर, इसमें कोई शक नहीं है। Multiple layers of air filters इसके अंदर लगे हो सकते हैं, उसमें भी कोई शक नहीं है, राइट। आप देख सकते हैं कि इंडिया के अंदर स्मॉग टावर पहला जो है वो दिल्ली के अंदर इंस्टॉल करा गया था जनवरी 2020 के अंदर। वायु प्रकार के छोटे छोटे यंत्र भी हमने एस्टेब्लिश करे थे सिग्नलों के ऊपर और ट्रैफिक वाले जंक्शंस के ऊपर, ताकि उस एरिया के अंदर जो है पोल्यूशन को कम करा जा सके। वो वायु के एयर फिल्टर्स क्या काम कर रहे हैं, कितना उन्होंने एयर पोल्यूशन कम करा, उसके ऊपर कोई स्टडी एग्जिस्ट नहीं करती है। हमारे इंडिया के अंदर बहुत ही खतरनाक प्रॉब्लम है एयर पोल्यूशन का, राइट। उसी प्रकार के पोल्यूशन को टैकल करने के लिए स्टबल बर्निंग के ऊपर बैन लगाना, थर्मल पावर प्लांट्स को बंद करना, पाइप नेचुरल गैस जो कि क्लीनर फ्यूल है उसको यूज करना, ये सारे प्रकार के हमने मेजर्स लिए हैं। बेनिफिट्स क्या है स्मॉग टावर के कि आजू बाजू की हवा को साफ कर दिया जा सकता है, लेकिन लिमिटेशन सबसे बड़ा ये है कि पीएम 2.5 को ये एलिमिनेट नहीं कर पाएगा। कई लोगों को लगता है कि ये इनइफेक्टिव बैंडेड है। हमारे को अगर काम करना है तो पहले हमारे को जो पॉल्यूटेंट्स का जो जनरेशन है उसी को रोकना है, क्योंकि उसको अगर हमने एक बार जनरेट हो जाने दिया फिर हम सोचते कि हम हवा को साफ कर देंगे, तो भाई साहब ये तो होने वाला ही नहीं है, क्योंकि हवा कोई मतलब ऐसा नहीं है कि एक रूम साफ करने की बात है कि झाड़ू मारी रूम साफ हो गया, हवा यानी कि मतलब एक अनकंट्रोलेबल प्रकार का फिनोमिना बन जाता है। ये सारा डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, बहुत रिलेवेंट डिस्कशन है। ब्रॉडर पर्सपेक्टिव आपको डेवलप करना है कि हवा साफ इंडिया की कैसे होगी, उसके ऊपर आपको हमेशा तैयार रहना चाहिए आंसर्स देने के लिए। मेंस लेवल के ऊपर, इंटरव्यू लेवल के ऊपर, स्मॉग टावर से रिलेटेड साइंस को ध्यान में रखते हुए तीन स्टेटमेंट मैंने आपको दिए थे, दो बराबर है, तीसरा गलत है, इसीलिए आंसर आपका बन जाता है B. Moving ahead to question number five, R K V Y Raftaar scheme Bharat सरकार की पुरानी स्कीम है। इसी स्कीम से रिलेटेड दो स्टेटमेंट आपको दे रखे हैं और आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। इसको इंप्लीमेंट करता है सिपेट यानी कि Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology. Its objective is to strengthen the farmers efforts to the creation of required pre and post harvest agri infrastructure. दो स्टेटमेंट दे रखे हैं रिगार्डिंग आर के वी वाई रफ्तार, आपको बताने कौन से स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट है। जो भी आपका आंसर उसको आप लॉक करेंगे। आंसर इस क्वेश्चन का है ए। आपको यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा, अगर कोई पुराना Current Affairs है, कोई पुराना टॉपिक है, तो उसकी डिटेल्ड जानकारी, डीप जानकारी आपके पास होनी चाहिए, और अगर कोई नया Current Affairs है, कोई उभरता हुआ टॉपिक है, तो उसकी आपको लिमिटेड जानकारी रहेगी तो भी काम चल जाएगा। तो हमने आपको डिटेल्ड जानकारी दी है इस पुराने Current Affairs की। इस आर के वी वाई रफ्तार को इंप्लीमेंट करने लग रहा है मैनेज सी आई ए। मैनेज क्या है आपका? Agriculture Extension Management Centre for Innovation and Agri Entrepreneurship.
मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर की ये स्कीम है। कैबिनेट ने नवंबर 2017 को कंटिन्यूएशन का अप्रूवल दे दिया था। ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इसका फुल फॉर्म क्या है वो भी मैंने आपके सामने रखा है। ये स्ट्रेंथन करनी चाहती है इंफ्रास्ट्रक्चर ताकि एग्रीप्रेन्योरशिप यानी कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड बिजनेस, एग्रीकल्चर से रिलेटेड उद्योग को बढ़ावा दिया जा सके। इस मिशन का, इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव है कि post harvest agri infrastructure, pre harvest agri infrastructure को तैयार करवाया जा सके, quality input, storage, marketing facility सारी चीज़ों को प्रोवाइड करा जा सके, ऑटोनॉमी फ्लेक्सिबिलिटी दी जाए स्टेट्स को ताकि वो स्कीम के हिसाब से जो फार्मर्स की नीड्स है उसको प्लान आउट कर सके और इंप्लीमेंट कर सके। वैल्यू चेन एडिशन हमारे को, वैल्यू एडिशन चेन हमारे को तैयार करनी है, राइट, ताकि जो फार्मर प्रोड्यूस करने लग रहा है उसको जो है हम जो है कन्वर्ट कर पाए, ट्रांसफॉर्म कर पाए इनटू वैल्यू एडेड गुड्स और फिर उसको मार्केट के अंदर बेच पाए। मिटिगेट करना चाहते हैं risk of farmers, additional income provide करना चाहते हैं, डबलिंग ऑफ फार्मर्स इनकम के हिसाब से ये स्कीम इंपॉर्टेंट स्कीम है। नेशनल प्रायोरिटीज को अचीव करने के अंदर ये हेल्प करेगी और यूथ की स्किल डेवलपमेंट, एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स को हार्नेस के अंदर कर ये स्कीम जो है हमारे को काम आने वाली है। रिसेंट डेवलपमेंट क्या है, सरकार ने इसके ऊपर पैसा खर्ची करा है। Fund will be given to startup selected by different knowledge partners and agri business incubators. तो जो स्टार्टअप्स इस एरिया के अंदर आने लग रहे हैं उनके लिए हमने फंडिंग प्रोवाइड करने का जो है निर्णय लिया है under the innovation agri entrepreneurship development programme launched under RKVY। तो आरकेवीवाई रफ्तार क्या है, उसके अंदर का प्रोग्राम क्या है, उसके अंदर क्या करा जाने लग रहा है, टोटल डिटेल आपको दिया है। हिंदू का ये शानदार आर्टिकल का लिंक आपके सामने रखा है। ये प्रकार से आपको अगर कभी भी आप बात करते हैं एग्रीकल्चर से रिलेटेड तो ये प्रकार का डायग्राम आपको एग्जाम के अंदर उतार के आना चाहिए जिसके अंदर कम जगह लगेगी, ज्यादा इंफॉर्मेशन आप बोल पाएंगे, राइट। ये एक प्रकार का क्वेश्चन आपके सामने आए आरकेवीवाई रफ्तार स्कीम के बारे में, तो पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, इसीलिए आंसर आपका हो जाता है ए। अब समय हो गया है अच्छी बात करने का, और अच्छी बात यह है we are what we repeatedly do, excellence then is not an act but a habit. ये प्रकार की चीज को आपको अपने जो है खून के अंदर उतारना पड़ेगा। इसका रीजन ये है कि अगर आज हर भारतीय ये डिसाइड कर ले कि भैया वो जो कर रहा है बढ़िया करेगा, वो जो भी कर रहा है बढ़िया करेगा, तो हमारे देश को आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता है। अगर आप अपने लाइफ में डिसाइड कर ले कि आप जो भी करेंगे बढ़िया करेंगे, तो आपको आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता है। सपोज कर लीजिए, मैं आपको दो उदाहरण देता हूं जिनको आप आज इंप्लीमेंट कर सकते हैं, deep breathing and drinking water. Deep breathing से ऑक्सीजन मिलेगा और वाटर इंटेक अच्छा रखने से आपके बॉडी के अंदर अच्छा वाटर रहेगा तो आपकी बॉडी की जो हेल्थ है और सारी एबिलिटीज़ है वो भी अच्छी रहेगी। अब ये जो चीज़ है ना, ये चीज़ के ऊपर भी आपको रिपीटेडली काम करना पड़ता है, डीप ब्रीदिंग के ऊपर एंड ड्रिंकिंग वाटर के ऊपर, नहीं तो शैलो ब्रीदिंग और कम पानी इंटेक से बॉडी इज नॉट एफिशिएंट. तो अगर आप इसको भी हैबिट बनाएंगे तो आप अपनी बॉडी को अच्छे लेवल के ऊपर लेकर जा पाएंगे। आप अच्छी बातों को अपने दिमाग में डालेंगे तो आप अपने दिमाग को अच्छे डायरेक्शन के अंदर लेकर जा पाएंगे। आप अच्छे आंसर लिखने की कोशिश करेंगे और रोज करेंगे, रोज एफर्ट डालेंगे तो आप मेंस के अंदर भी अच्छे आंसर लिख कर आ पाएंगे। तो जो भी करना है आपको जो है इसी प्रकार से काम करना है, जैसे कि मतलब आप मतलब एक प्रकार से श्रद्धा है, मतलब वही आपकी प्रकार की प्रेयर है। उस प्रकार से अगर आप अच्छा काम करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट लाइफ के अंदर देखने को मिलेंगे, आप भी आगे बढ़ेंगे और आपका देश भी आगे बढ़ेगा। इसी के साथ हम हमारे लेक्चर को एंड करेंगे। आपने हमारे साथ पढ़े उसके लिए thank you very much, all the very best, जय हिंद।